नमस्कार अध्यक्ष जी, आपका मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि बहुत ही एक महत्वपूर्ण विषय पर आपने मुझे बोलने का मौका दिया है। दिल्ली में बच्चों का भविष्य खराब हो रहा है, क्योंकि दिल्ली के जो 1031 स्कूल हैं उनमें चौंसठ हजार की सैंक्शन स्ट्रेंथ है टीचर्स की, उसमें से केवल पैंतीस हजार टीचर उपलब्ध है, उनतीस हजार टीचर की शॉर्टेज है और ये पैंतीस हजार टीचर में भी बाईस हजार टीचर जो है वो अपना कॉन्ट्रैक्ट पर है, गेस्ट टीचर है। हर साल नौवीं क्लास में दिल्ली सरकार के स्कूल के बच्चे एक लाख से ज़्यादा फेल होते हैं और उनको दिल्ली सरकार ना तो रिपीट करवाती है, ना उनको टेंथ में एडमिशन देती है, उनको ट्रांसफर सर्टिफिकेट देती है, वो बच्चे कॉरेस्पॉन्डेंस में चले जाते हैं। बच्चों का भविष्य पूरी तरीके से खराब हो रहा है। जो ये इक्कीस हजार टीचर हैं, इनको महीने में केवल पंद्रह दिन बुलाया जाता है और इनको हजार रुपया दिया जाता है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं और ये सदन से पूछना चाहता हूं, अगर टीचर को पंद्रह हजार रुपये मिलेगा महीने में तो वो बच्चों को क्या पढ़ाएगा, उसकी क्या मानसिक स्थिति होगी? एक तरफ तो दिल्ली के मुख्यमंत्री पंजाब जाकर बोलते हैं कि मैं वहां के छत्तीस हजार गेस्ट टीचर को एक साल के अंदर मैं रेगुलराइज कर दूंगा, और दिल्ली में सात साल से जहां पर उनकी सरकार है वहां पर एक भी गेस्ट टीचर उन्होंने अभी तक रेगुलराइज नहीं किया। बाईस हजार गेस्ट टीचर हैं, उन्होंने दिल्ली में वायदा किया था मैं पांच सौ नए स्कूल बनाऊंगा, मैं बीस नए कॉलेज बनाऊंगा, मगर एक भी नया स्कूल नहीं बना, एक भी नया कॉलेज नहीं बना, एक भी नया गेस्ट टीचर रेगुलराइज नहीं हुआ। आज जो दिल्ली के बच्चों का भविष्य खराब हो रहा है वो दिल्ली के मुख्यमंत्री एक उसका बहुत बड़ा कारण है। बहुत वो झूठ के जहाज पर चलते हैं। मैं भारत सरकार से कहूंगा कि वो दिल्ली के मुख्यमंत्री का कान पकड़कर और उसको सर वो उनसे बात करे, दिल्ली के मुख्यमंत्री से बात करे।
माननीय सदस्य प्लीज प्लीज माननीय सदस्य आप माननीय एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट माननीय सदस्य आप माननीय है ये ऐसे शब्द मत बोला करें आप।
भारत सरकार, अच्छा मैं कान, अच्छा ठीक है, मैं अपने शब्द वापस ले रहा हूं सर, मगर भारत सरकार जो सात साल में दिल्ली का मुख्यमंत्री एक भी गेस्ट टीचर दिल्ली का पक्का नहीं कर पाया और वो पंजाब में जाकर वायदा कर रहा है, इससे बड़ा झूठ क्या हो सकता है?
श्री प्रदीप कुमार सिंह प्रदीप कुमार सिंह।